Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे polytechnic 1st सेमेस्टर के Applied chemistry के टॉप 5 इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिनको आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है, उन्हें आपको तैयार करके ही जाना है और वो आप सभी के Applied chemistry के एग्जामिनेशन में पूछे ही जाएंगे। तो आप सभी को उन टॉपिक को हमेशा कंसीडर करते हुए बार-बार रिवाइज करके चलना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपने टॉपिक पर चलते हैं और बताते हैं आपको कि वो कौन-कौन से टॉपिक हैं जिन्हें आपको मिस नहीं करना है, वो कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और जो सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और आ गए हैं हम यहाँ पर अपने स्क्रीन पर। वो है कंटेंट। क्या है कंटेंट? इतने हैं हमारे चैप्टर्स। और इनमें बता दूं आप सभी को कि जो तीसरा चैप्टर है स्टेट ऑफ लिक्विड, ये अब हट गया है, मतलब अब इससे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, तो प्लीज़ इसे आप कंसीडर मत करना। पिछली बार मैंने इसी कंटेंट को लेकर एक और कंटेंट दिया था जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आया था कि आपको कोई नॉलेज नहीं है, ये क्यों दे दिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी तरीके से आप सुनो और समझो, तब आपको पता चल पाएगा कि कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा नहीं है और किस चैप्टर से कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं और क्या मुझे तैयार करके जाना है। तो पहले हम कवर करते हैं कि 5 मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक कौन से हैं जिन्हें हमें छोड़कर नहीं जाना है। उसके बाद मैं चैप्टर वाइज बताता हूं आपको कि क्या आपको नहीं, अ, छोड़कर जाना है, क्या मतलब पढ़कर ही जाना है। तो पहला है हमारा कार्बनिक यौगिक, बहुलक एवं प्लास्टिक। इस पूरे Applied chemistry का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर कह लो, सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक कह लो, यही है। अगर आपको पूरा ये चैप्टर पूरी तरीके से तैयार है तो अकेले यही चैप्टर आपको पास करा देता है। जी हाँ दोस्तों, सही सुन रहे हैं आप। अगर आपको ये पूरा चैप्टर सही से पता है तो आपको अकेले यह पास करा देगा। कैसे, मैं बात करता हूँ इसके बारे में। आपको कार्बनिक यौगिक से सिर्फ IUPAC पूछी जाएगी, ठीक है, उसके अलावा कोई चीज़ नहीं पूछा जाता है। और IUPAC टोटल आपको 7 मार्क्स देता है, ठीक है, IUPAC 7 मार्क्स देता है। अब IUPAC आपको किस तरीके से तैयार करना है इसके बारे में भी बताते हैं। आपको IUPAC की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। हमने एक एक घंटे के 4 लाइव सेशन और 2.5 घंटे का एक मैराथन आप सभी के साथ IUPAC का लिया हुआ है। अगर आपने IUPAC अभी तक अच्छी तरीके से नहीं सीखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट है, जाइए और प्लेलिस्ट में चारों पांचों वीडियोस को प्रॉपर वॉच कीजिए। और चारों पांचों वीडियो को अगर नहीं वॉच कर पा रहे हैं तो मैराथन जरूर सॉल्व करिए। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस दिए गए हैं जो आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरा सबसे ज़्यादा, अ, क्वेश्चन पूछा जाता है वो है पॉलीमर से, ठीक है।
पॉलीमर से भी एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो भी आपके 5 मार्क्स में पूछा जाएगा। तो 7 मार्क्स हो गए आपके IUPAC के और 5 मार्क्स हो गए आपके पॉलीमर के, ठीक है, 7 5 12। तो आपको पॉलीमर में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो पूछे जाते हैं आपके योगात्मक बहुलक, संघनन बहुलक, मतलब फिर संघनन बहुलक के टाइप, योगात्मक बहुलक के टाइप, तो कुछ भी पूछ लिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट होगा स्ट्रक्चर याद होना, ठीक है, चाहे वो टेफ्लॉन का हो, चाहे नायलॉन सिक्स सिक्स का हो, चाहे नायलॉन 6 का हो, वैकेलाइट का हो, स्ट्रक्चर याद रहेगा तो 5 नंबर आपके हाथ में होगा। नहीं तो अगर आपको विश्वास नहीं है तो लास्ट ईयर के पेपर उठा के देखो, ये दोनों टॉपिक लास्ट ईयर के, और लास्ट ईयर में चले जाओ, उसके लास्ट ईयर में भी चले जाओ, तो आपको ये टॉपिक मिस नहीं मिलेंगे, यानी पूछे ही पूछे गए, ठीक है। अब तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है प्लास्टिक। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक, ठीक है। इस दोनों के बीच को डिफरेंस या इस पर टिप्पणी कीजिए, किसी भी तरीके से पूछेगा, लेकिन ये भी 5 नंबर में लगातार पूछा जा रहा है और लास्ट ईयर छोड़ करके अभी तक हर बार पूछा गया है, तो इस बार उम्मीद करता हूँ फिर से यह पूछा जाएगा। तो पूरे आपके 17 नंबर यहीं से पकड़ के आ गए, ठीक है। तो आप सभी को पता चल पाया कि सबसे 3 इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन है, वो पता चल पाया। अब चलते हैं अपने एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक की तरफ, वो है आपका ईंधन और स्नेहक, ठीक है। ये छोटा सा चैप्टर, इजी चैप्टर, रटने वाला चैप्टर, 10 नंबर आपको इजीली देकर जाएगा, ठीक है। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है बॉम्ब कैलोरीमीटर। आप बॉम्ब कैलोरीमीटर को छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है। आपको उच्च ऊष्मीय मान, निम्न ऊष्मीय मान, ऑक्टेन नंबर, सीटेन नंबर और स्नेहक क्या है, इसकी क्या विशेषता है, इसके क्या, क्या कार्य है, प्रज्वलन ताप हो गया, इन टॉपिक को बिल्कुल मिस नहीं करना है, ठीक है। फिर स्नेहक का फ्लैश पॉइंट, ईंधन का फ्लैश पॉइंट, ठीक है। इसके अलावा इस टॉपिक से कुछ नहीं पूछा जाएगा। मैंने ईंधन को डेप्थ में समझाया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो चैनल पर जाओ और ईंधन को देखो, अच्छी तरीके से समझो, जो चीज़ें पूछी गई हैं उन्हीं चीज़ को कंसीडर करके हमने बताया है, ठीक है। तो चलिए अब मैं अपने अगले टॉपिक की तरफ चलता हूँ, वो है कि परमाणु संरचना, आवर्त सारणी, केमिकल बॉन्डिंग। एक ही चैप्टर है, यहाँ से 12 नंबर डिसाइड होता है, पूछा जाता है, ठीक है, लेकिन कभी पूरा पूछा नहीं गया है। तो यहाँ से आपको क्या पढ़ना है, हुंड्स के रूल को पढ़ लेना है, पायोलीज को, अ, पायोलीज का अपवर्जन रूल पढ़ लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट होगा क्वांटम नंबर, तो क्वांटम नंबर मिस नहीं करना, ठीक है, क्लियर हो गई बात। टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड पढ़ लेना, उसके बाद हाइड्रोजन बॉन्ड पढ़ लेना, साथ ही साथ वेस्पर थ्योरी पढ़ लेना और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद डी ब्रोगलीज थ्योरम पढ़ लेना।
इसके अलावा आप सभी से समभारिक समस्थानिक से अलावा कुछ पूछता नहीं है। तो बहुत इंपॉर्टेंट मैं इस चैप्टर को कंसीडर नहीं करता, क्योंकि ये चीज़ें जो फर्स्ट चैप्टर हैं वो आपकी ऑप्शनल में दिखेंगी, ठीक है। जैसे आपको दो क्वेश्चन दिया रहेगा तो तीसरे में ये ऑप्शनल मिल जाता है, ठीक है। तो आपको ये चैप्टर आपको छोड़ना ही नहीं है और आपको फ्यूल्स और लुब्रिकेंट वाला टॉपिक एकदम मिस नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं हमारा बस्ता कौन सा इंपॉर्टेंट है, वो वाटर, वाटर और संक्षारण, कोरोजन, ठीक है। अब कोरोजन से क्या पूछता है, कोरोजन से सिर्फ तीन टॉपिक है, ठीक है। कौन से, धातु में जंग लगना, एक्चुअल में संक्षारण है क्या, इसके बारे में पूछ लेगा, ठीक है। उसके बाद आपका धात्विक संक्षारण, ठीक है। इसके अलावा कुछ टॉपिक ही नहीं है इसमें जो आपसे पूछे, और पूछता भी है तो ट्रिक बताता हूँ, जो टॉपिक आपको याद है वही लिख देना, कोई नहीं चेक करने वाला है, रियलिटी बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको कोरोजन इतना पढ़े हो तीन टॉपिक और आपसे पूछता है कुछ भी इधर उधर की चीज़, संक्षारण उसमें लिखा हुआ है, तो आपको यही लिख देना है, पूरे नंबर पाओगे और पूरे नंबर लोग पाते भी हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं वाटर के ऊपर। तो वाटर में पहले अशुद्धियाँ जो दूर करते हैं उसकी दो तीन जो विधियाँ हैं उन्हें आप तैयार कर लेना, ठीक है। क्लोरोनीकरण हो गया, ओजोनीकरण हो गया, ठीक है। B O D C O D में difference, B O D C O D actual में है क्या, फिर बफर सॉल्यूशन, पी एच वैल्यू, ठीक है। बस कठोरता, अस्थायी कठोरता, कठोरता, बल्क, सल्क, सॉरी सल्क और अपवंक हो गया। और उसके बाद आपका एक दो और टॉपिक है जो बॉयलर से रिलेटेड है, ठीक है। बस उसके बाद इसमें कुछ नहीं पूछा जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो चीज़ मुझे नहीं याद है और पूछ लिया गया आपके एग्जाम में तो क्या होगा, ठीक है। पहले नंबर तो आपको टारगेट के साथ जाना है, क्योंकि स्टार्टिंग से जब आप क्वेश्चन का आंसर देने लगोगे तो तेज़ी से देना है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपको लग रहा है कि मुझे सिर्फ 40 नंबर का ही पता है तो मैं धीरे से लिखूंगा और 40 नंबर को पूरे अच्छे से लिखूंगा, नहीं, जो भी पता है नहीं पता है अपने क्वेश्चंस को डिवाइड कर लेना, ठीक है। डिवाइड करते हुए लिखते हुए चलना। और उसके बाद अब जो क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है, जो टॉपिक वो लिखा है उसके बारे में जो भी ओवरव्यू पता है सजा कर बढ़िया से आपको लिख कर आना है। और वो जो भी टॉपिक नहीं पता है उसको आपके कॉपी के मिड में रखना है, ठीक है। सपोज करो आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड लगातार आता है, फोर्थ वाला क्वेश्चन फंस गया है तो फोर्थ को बीच में रख लेना है, या आपको सेकंड नहीं आता है तो फर्स्ट फोर्थ फिफ्थ रख लेना है, थर्ड रख लेना है। उसके बाद ऐसे तरीके से मतलब उसको किसी तरीके से मिड में रखना है, लेकिन करके आना है, छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो आई थिंक आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा है। अब जो भी polytechnic 1st सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जिन्हें लगता है कि मेरी बैक आ जाएगी, उन स्टूडेंट्स के लिए एक नया कोर्स डिज़ाइन किया गया है जिसमें आपको सिर्फ हिंदी में नोट्स दिया जाएगा और उस नोट्स की प्राइस है उन्नीस रुपये, ठीक है। आप इजीली पढ़ करके अपने इस polytechnic 1st सेमेस्टर को शानदार बना सकते हो। इस नंबर पे कॉल करके, इसी नंबर पे पेमेंट करके, इसी नंबर पे स्क्रीनशॉट भेज देना है, आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो फिलहाल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.